हेलो स्टूडेंट्स वेलकॉम अगें टू लर्न विज देतिमन नेक्स्ट हमारा चैप्टर है आखे टु खाद्य संग्रे से भोजन उत्पादन तक इसी तरीके से हम पढ़ेंगे जैसे हमने चैप्टर वन को पढ़ा important fact मैंने आपको बताए और वहाँ पर आपने उन्हें यादभी कर लिया लास्ट में हमने अभ्यास प्रश्न भी किये थे तो चलिए आपको लास्ट वीडियो में से ही एक question का अंसर देना है हमने तिथिओं की बात की थी लास्ट चैप्टर में हमने तिथिओं की बात की थी त आपना आंसर चोड़िएगा चलिए next chapter जो है वो हम ऐसे ही पढ़ेंगे जैसे कि हमने chapter 1 पढ़ा था यहीं पर जो है वो जो भी important line होगी वो मैं आपको याद कराने की कोशिश करूँगी तुसार की rail यात्रा तुसार अपने एक रिस्तेदार की शादी में दिली से चिनने ही च को याद कराने की कोशिश भी की जाएगी ठीक है तेज दोड़ती घाड़ी से उसने देखा कि पेड़ पौधे घर खेत खल्यान बड़ी तेजी से पीछे की ओ छूटते चले जा रहे थे तो हम भी जब यात्रा करते हैं तो सारी चीज़ें ऐसे लगता है जैसे कि वो पीछ दसक बाद आई यानि कि आपको यदि नहीं पता है कि बस का पहले अविश्कार हुआ या रेल का हुआ या रेल भारत में सबसे पहले चली है ठीक है उसके बाद बस आई है तो सार सोचने लगा कि जब लोगों के पास आने जाने के लिए तेज रफ्तार वाली सवार्या नह आरंबिक मानव जो है उसका जीवन कैसे था कैसे वो एक जगे से दूसरे जगे जाते थे और क्यों जाते थे आखिर वे इफ़े इधर उदर क्रें लुए को मानव था हम उन लोगों के बारे में जानते हैं जो इस उप महाधीद में 20 लाक साल पहले रहा करते थे आज हम उन जो है इनसे भोजन करते थे ठीक है जानवरों कशिकार करते थे मास खाते थे तो ये लोग जो है एक जोगे पर तो नहीं रहा करते थे धूँम फिरते रहते थे खादे की होज में तो इनको हम आखी टॉक одна क्वादे नाम से जानते हैं ठीक है 20 लाख साल पहले ये लोग जो है किस नाम से जाने गए आखे टक खाते संग्राहक तो ये पॉइंट जो है वो आप ध्यान में रखिएगा तो भोजन का इंतजाम करने की विधी के आधार पर ही इन्हें इस नाम से पुकारा गया आमतोर पर खाने के लिए जंगली जानवरों का शिकार करते, मचलियां पकरते, चिडिया पकरते, पल, पूल, दाने, पौधे, पतियां और अंडे इखते किया करते थे ठीक है तो ये काम करते थे इसलिए इनके अधार पर ही इनका नाम जो है क्या पड़ा आखे टक खाते संग्राहक तो आखे जगे से दूसरे जगे जाया करते थे तो क्या कारण रहे थे तो इस चैप्टर में जो है चार कारण जो है वो बताए हैं इनके एक जगे से दूसरे जगे जाने के लिए और वो क्या थे पहला कारण पहला कारण ये था कि अगर वे एक जगे पर ही ज्यादा दिनों तक रहत तो आसपास के पौधों, फलों और जानवरों को खाकर समाप्त कर देते थे अब एक जगे समाप्त हो गए तो इस वजए से जो है उन्हें और भोजन की तलास में उन्हें एक जगे से दूसरी जगे जाना पड़ता था तो जो जानवर जिनका शिकार ये लोग करते थे वो खुद भी चारा डूमने के लिए एक जगे से दूसरी जगे जाते थे तो ये जो खादे संग्रहाग थे, इन जानवरों का क्या करते थे, पहला कारण क्या रहा कि वहाँपर जब भोजन किसमाप्ती हो जाती थी, तीसरा कारण था कि पेड़ों और पौधों में फल फूल अलग-अलग मोसम में आते थे ठीक है इसी लिए लोग उनकी तलास में किसकी तलास में जो पल जो पेड़ पौधे जो हैं अलग-अलग मोसम में आते थे तो जिस मोसम में जिस जगह पर आते थे उस जगह पर वो चले चुरुथा कारण क्या था कि पानी के बिना किसी भी प्लानी या पेड़ पौदे का जीवित रहना समभव नहीं होता है और पानी झी जरनों और नदियों में ही मिलता है यद पी कई नदियों और जीलों का पानी कभी नहीं सुपता था लेकिन कुछ जीले कुछ नदियां ऐसी थी जो की बारिस के पानी पर निरवर रहती थी ठीक है और वहां पर पानी जो है बारिस के बाद ही मिल पाता था तो इसी लिए ऐसी जीलों और नदियों के किनारे बसे लोगों को सुखे मौसम में पानी की तलास में तो ये जो था महतोकून कारण था चौथा ये कारण ये बहुत महतोकून कारण था ठीक है तो उनको एक जगे से दूसरे जगे जाना पड़ता था तो हमने क्या पढ़ा कि 20 लाग साल पहले जो मानव थे उनको क्या कहा गया आखे तक खाद्य संग्राहक कहा गया ठीक है एक तो आपको ये बात याद रखनी है जो भोजन समाप्त हो जाता था एक जगाय का, उनको खापी कर वो समाप्त कर देते थे, तो उसकी जो है भोजन की तलास में, ये कुछ दो तिन शब्द जो है, आप याद रहें, अभी तक जो पढ़ा है हमने, ठीक है बोजन की तलास में एक जगे से दूसरी जगे चले जाते थे जिन जानवरों का वो शिकार कते थे वो जानवर खुद चारा खाने के लिए एक जगे से दूसरी जगे जाते थे ठीक है तो उनका जो है वो जानवरों का क्या करते थे पीछा पीछा करने की वज़े से खादे संग रहा के एक जगे से दूसरी जगे चले जाते थे तीसरा जो है हमने पढ़ा कि मौसम के अनुसार जो है पेड़ पौदे जो है होते थे तो उस वज़े से वो एक जगे से दूसरी जगे जाते थे चौथा कारण था पानी की तलास में, ठीक है? ठीक है? तो अभी तक यदि आप नोट्स बना रहे हैं, तो इस तरीके से नोट्स बनाईएगा ठीक है? तो ये चीज़ें जो हैं, वो आपको ध्यान में कखनी है, तो आपको यहाँ पर आई होप याद भी हो गया होगा के दोरान उन्हें पहुत सारी जो है वो वस्तुवें मिलती थी जिसके अधार पर वो पता लगाते थे कि ये चीज जो है उस समय यूच की गई होगी तो पुरा तत्विदों को कुछ ऐसी वस्तुवें मिली जिसका निर्मान और उपयोग जो है आखे तक खाद संगरहा किया क लुआ करते थे ऐसे उन्होंने पता लगाया कि लोगों ने अपने काम के लिए पथरों लकणियों और हड़ियों के ऑज़ार बनाए हों अब हो शिकार करने के बाद जानवरों का मास घैनिया बच चार दीती ठीक है अब उनके सामने तो घटियों को क्या करें तो धीरे-ध अगला जो सिकार किया जाएगा ऐसे जानवर जिसके लिए नुकीले हत्यारों का प्रियोग जो हमें करना चाहिए तो उन्होंने हड्डियों के ही ओजार बनाने स्टार्ट कर दिये ठीक है और इसके अलावा पत्थर जो है पत्थर जो नुकीले पत्थर थे उनका उप्योग भी करने लगे ठीक है लकडियों का उप्योग भी करने लगे बात में जाके जो आपका विश्कार हुआ उसी मास को जो है वो पकाने के लिए लकडियों का प्रियों करने लगे, कुछ लकडियों के जो हत्यार बनाने लगे तो इनमें से पत्थरों के ओजार जो हैं जो की आज भी बचे हैं इनमें से कुछ ओजारों का उपयोग फल पुल काटने, हड़ियां, मास काटने और पेड़ों की छाल, जानवरों की खाल उतारने के लिए किया जाता था कुछ के साथ हड़ियों, लकड़ियों के मुठे लगाकर भाले और बांड जैसे हत्यारख बनाय जाते थे तो ये समझने वाली चीज़े है, कुछ ओजारों से लकड़ियां काटे जाते थे और लकड़ियों का उपयोग इनन के साथ जोपड़ी ओजार बनाने के लिए भी किया जाता था तो इस पहरा ग्राफ में जो है, इंपोर्टेंट लाइन आप लोगों के लिए क्या है, कि पुरा तत्व विदों को आखी तक खाध संग्रहग जो थे, तो उसे टाइम की जो हत्यार मिले, वो किसके बने होते थे, पत्थरों के, लकड़ियों के, और हड़ियों के, ये आप नाम याद रखें, ठीक है, उस समय लोहे की कुछ नहीं हुई थी, तो यहाँ पर नहीं है, अब देखिए, यहाँ पर दो चितर बने हुए, तो इन पत्थरों का यूज वो किस काम में करते थे, तो पहला जो ये आपको चितर दिखाई दे रहा है, तो इस समय जो है, क्या क नुकीली चीज चाहिए होती थी, ठीक है, तो पत्थरों के ओजारों का प्रियोग किया गया, अब ये जो नुकीलापन है, इसका पत्थर का, इससे वो खुदाई करते थी, दूसरा पत्थरों की जो नुकीलेपन से वो क्या करते थे, ये जो मास है, जानवरों की खाल से ब पत्थर से बने औजारों का वो लोग प्रियोग करते थे नेक्स्ट देखिए रहने की जगे निर्धारित करना अब एक जगे से दूसरी जगे जब घूमते थे वो तो उन्हें कई चीजों का ग्यान हुआ ठीक है और उन्होंने ये सोचा कि अब जो है हमें एक जगे रहना प कुचित विवस्था हो जहां पर हमें जो है वो पत्थर भी बहुतायत मिले जिलसे हम नुकीले हत्यार भी बना सकें मांचितर दो को देखो लाल तरकोन वाले इस्थान वे पुराइस्थल हैं जहां पर आखी टक खादे संग्राहकों के होने के प्रमान मिले हैं इसके पुराइस्थल के बारे में पता लगेगा कहां कहां पर आखी टक खादे संग्राहक जो है इन्हों ने रहने के बारे में सोचा था ठीक है अब देखें यहां पर जो संकेत दिये गए हैं तो लाल तरकोन सबसे पहले हमें देखना है यहां पर आखी टक खादे संग्राहक र ठीक है इसके अलावा जो है वो हुस्गी जो है ठीक है उसकी जो कहां है करनाटक साइड में है दूसरा देखिए नव पाशानिक पुराइस्तल तो नव पाशानिक पुराइस्तल जो की कहां पर था हलूर में था करनाटक पेहम पल्ली देखिए तमिल नाडू में ठीक है इसके अलावा जो है और भी देखिए नव पाशानिक पुराइस्थल यहाँ पर कस्मीर साइड में वोर्ज हूम उसके बाद यहाँ पाकिस्तान अफगानिस्तान के यहाँ पर मेहर गड़ जहां कपास की खेती के जो साक्षे मिलते हैं ठीक है उतर प्रदेश साइड में देखे दोल की गुफाएं देखी और तीसा हमने भीम बेटगा की गुफाएं देखी तो आपको यहीं पर यह याद भी हो गए होंगे ठीक है महापाशानिक पुराइस्थल वो कहां पर थे तो यहाँ पर जो हरे में आप लोगों को दिखाया गया है तो यह महापाशानिक इनाम गाउं इसके पीछे भी गाउं लगा हुआ है तो यह आरंबिक गाउं थे जहां पर आकर सबसे पहले गाउं बसाया उसके बाद आधुनिक जो नगर जो की वरतमान में भी जो बड़े नगर है जैसे मुंबई है कोलकाता है यह दो जो है वो आरंबिक नगर भी रहे ठीक है तो यह map जो है वो आप लोगों के लिए बहुत important है जहां पर भी आप जो है notes बना रहे हैं तो बिल्कुल लिखिये गहां वहां पर लिखना है आपको कि जो पुरा इस थल थे तो उसमें कौन-कौन से आये थे इस थान भीम बेट का ठीक है और यह बीम बेट का कहां ह यह भी लिखना है कौनूल की गुफाएं और यह कहां कहां पर जगे यह भी आपको लिखनी है एक्जाम में पूछ ली जाती है चलिए next हम देखिएंगे इसके आगे भीम बेट का के बारे में जो है वो बताया गया है तो यह पुरा पाशान इस था भीम बेट का ठीक है हमन अभी देखा तो यह कहां है आदुनिक मद्य प्रदेश में इस पुरा इस्तल पर गुफाएं वा कंदराएं मिली है यानि यहां पर जो है यह रहे थे ठीक है लोग इन गुफाओं में इसलिए रहते थे क्योंकि यहां उन्हें बारिस धूप हवाओं से रहत मिलती थी यह जो है वो नर्मदा घाटी के पास है क्या तुम बता सकते हो कि रहने के लिए लोगों ने ये जगे क्यों चुनी होगी तो मैंने आपको बताया कि नर्मदा घाटी के पास एक तो इनको पत्थर वगरा मिल गए होगे दूसरा पानी की उच्चेत विवस्था हो गई होगी य यहां पर जो है ये बारिश दूप और हवाओं से इनको राहत मिली इतने सारी फैसिलिटी जहां मिलेंगी इनसान को तो वह वहीं रहेगा चुकि पत्थर के उपकरण बहुत महतपून थे इन लोगों के लिए इसी लिए लोग जो है ऐसी जगे धूंगते रहते थे जहां पर अच्छे पत्थर मिल सकें ठीक है नुकीले पत्थर मिल सकें शैल चित्र कला यानि कि पत्थर पर बनाई गई कला पत्थर पर जो है वो चित्र उके रहे गए तो यहां पर जो है एक चित्र आपको देख रहा है यह जो है एक मानव जो है इनसान का जो है चित्र बना है और ये जो है हिरन का शिखार कर रहा है, तो जो चीज ये लोग देखते थे, जो करते थे, उसी के चितर ये इन्होंने बनाए, जिन गुफाओं में ये रहे, वहीं पर जो है इन्होंने चितरकारी भी की, जिन गुफाओं में लोग रहते थे, उनमें कुछ की दीवारों पर मिले हैं इनमें कुछ सुन्दर उधारन जो है वो मद्दे परदेश और दक्षन उत्तर परदेश की गुफाओं पर मिले हैं important line हो गई आप लोगों के लिए कि जो आरंबिक मानव थे उनके शैल चितरकला के उधारन हमें जो है कहां से मिले हैं तो वहाँ पर गुफाओं में बने चितरों से हमें पता लगा कि यहाँ पर जो है वो शैल चितरकारी की गई तो मद्दे परदेश और दक्षणी उत्तर परदेश की गुफाओं में तो इने में जंगली जानवरों का बड़ी कुसलता से जो है वो सर्जीव चित्रण किया गया ठीक है तो ये देखिए क्या है ये गुफाएं है ये आपको दिखाई दे रही है ये जो यहाँ पर जो है वो अपने आपको सुरक्षित रखते थे इसके अंदर गुफाब बनाकर रहने लगे चित्रकारी करने लगे अब चित्रकारी भी वो किसकी करेंगे जो चीज वो करते थे शिकार करते थे तो नहीं के चितरकारी वो करने लगे अब देखिए पुरा इस्थल की डेफिनिशन क्या होती है पुरा मैंने बताया पुरा ना इस्थल यानि वो जगे पुरा इस्थल उस इस्थान को कहते हैं कि जहां औजार बरतन और इमारतों जैसे वस्तों के अबसेस मिलते हैं ऐसी वस्तों का निर्माण लोगों ने अपने काम के ले किया था और बाद मेवे उन्हें वही छोड़ गए ये जमीन के अंदर जमीन के उपर और तभी कभी समुद्र और नदी के तल में भी पाए जाते हैं इन पुरा इस्तरों के बारे में आपको अगली अध्याय में बता जाएगा यहां बस आपको definition याद रखनी है कि पुरा इस्तर किसे कहते हैं जहां पर ओजार वरतन इमारतें जैसी वस्तों के अबसेस मिले हैं यानि पुरानी जो ऐसी जो है वो वस्तों ऐसी जगों पर मिली हैं जिनका जो है उन्होंने उपयोग किया होगा और जब उनका काम हो गया तो उनको छोड़ कर वो आगे चले गए नेक्स्ट है रहने की जगे भी उन्होंने खोज ली अब हुई आग की खोज मानचितर 2 में कुर्नूल गुफा ढूंडो जहां राख के अबसेस मिले तो हमने अभी मानचितर में देखा चलिए दुबारा से हम देखते हैं कि कुर्नूल की जो गुफा है जहां पर आग की खोज हुई यानि की राख के अबसेस वहां मिले ठीक है तो कहां मिले ये रही गुर्णूल की कुफा ये आपको याद रखनी है ठीक है आंदर प्रदेश साइड में है तमिलनाडू से उपर है एक एक चीज जो है वो आप यहाँ पर देखते चलिए याद करते चलिए इसका मतलब यह है कि आरंबिक लोग जो है वो आग चलाना सीख गए थे आग का इस्तेमाल कई जगहों के लिए किया गया होगा जैसे की प्रकास के लिए किया गया होगा मास को भूनने के लिए किया ग छाड़ा था इसमें चलिए देखते हैं इसमें क्या लिखा हुआ है हम जिस काल के बारे में पढ़ रहे हैं पुरा ततोविदों ने उनके बड़े-बड़े नाम रखी अरमविक काल को वे पुरा पाशान काल कहते हैं यह दो सब्दों पुरा यानी प्राचीन और पाशान यानी पत्थर से बना है तो ये जो नाम है पुरा इस ठलों से प्राप्त पत्थरों के ओजार के महत्र को बताता है ठीक है तो उस साइम जो है वो पत्थरों का ही जो है वो लोग पुरियोग करते थे तो उसी के नाम पर इन्हों ने उस समय का नाम रख दिया पुरा पाशान काल पुरा पाशान काल जो है इसका समय आपको याद रखना है 20 लाग पहले से 12,000 साल पहले के दोरान माना जाता है पुरा पाशान काल 20 लाग पहले से लेकर 12,000 साल पहले का इस काल को हम तीन भागों में बाट सकते हैं पुरा पाशान को भी तीन भागों में बाटा रहा है एक तो आरमधिक, तूसरा मध्य और तीसरा उत्तर पुरा पाशान युग यानि मानव इत्यास की लगभग 99% कहानी इसी काल में हुई किस में हुई पुरा पाशान काल में ही हुई most important line ठीक है जिस काल में हमें पर्यावरनिय बदला मिलते हैं उसे मैसोलित यानि मद्य पाशान युग कहते हैं इसका समय जो है वो लगबग 12000 साल पहले से लेकर और 10000 साल पहले तक का माना जाता है इसकाल के पाशान ओजार आम तोर पर बहुत छोटे होते थे अब जो पहले जब उन्होंने हत्यारों का प्रियोग या जिन पत्थरों का प्रियोग किया उनको एज़ेटी यूज कर लिया उनको ना तो नुक्वीला किया उन्होंने जैसे मिले क्योंकि उन्हें ग्याण ही नहीं था जैसे भी पत्थर मिलियो, उन्हें प्रियोग वह वैसे ही करने लगे, तो धीरे-धीरे जिस तरीके से हम कहते हैं कि experience जो होता है, वो सबसे मायने रखता है तो अगे के जू हम काम करते हैं, तो उन्होंने जब उनको प्रियोग में लिया होगा तोनोंने सोचा होगा कि ये जो है हत्यार अब हम अच्छे तरीके से इनको किसी को नुकीला बनाएंगे ताकि जो है कुछ ऐसी वस्तु है जिनके लिए नुकीली ही पत्थरों का प्रियोग करना चाहिए तो उनको जो है अच्छे तरीके से तयार वो करने लगे किनको प पूरा पाशान युग वाले औजार भी इस दोरान बनाए जाते रहे अगले युग की शुरुआत लगवग 10,000 साल पहले से होती है इसे क्या कहा गया नव पाशान युग कहा गया तो हमने काल को तीन भागों में बांटा था एक हमने देखा था पूरा पाशान काल ठीक है द 30,000,000 से लेकर और जो है वो 12,000 साल पहले के दोरान माना गया मद्य पाशान काल जो है इसका समय जो है वो क्या माना गया तो 12,000 साल पहले से लेकर और 10,000 साल पहले तक का माना गया ठीक है नव पाशान काल का जो समय है वो 10,000 साल पहले का माना गया तो ये जो समय है ये आप को बहुत अच्छे से ध्यान में रखना है मद्य पाशान काल को जो है वो क्या कहा गया तो हमने देखा इसको माइक्रो लित यानि लगू पाशान कहा गया क्यों कहा गया ये भी याद रखना है कि जो पत्थर जो है जो जिनके ओजार बनाए गए थे तो अब उन ओजारों को क्या किया गया, उनको थोड़ा चोटा बनाया जने लगा, अधिक नुकीला जो है वो बनाया जने लगा, जिसे कि बहुत अच्छे तरीके से प्रयोग में लाया जा सके, ठीक है? चलिए, नेस्ट देखते हैं, आगे क्या है चेप्टर में, बदलती जलवाईव, अब जो है ज रिणाम सरूप कई शेतरों में घास वाले मैदान बनने लगे इसे हिरन, वारा सिंगा, भेड, बकरी, गाए जैसे उन जानवरों की संख्या बड़ी जो घास खाकर जिंदा रह सकते हैं जो लोग इन जानवरों का शिकार करते थे, वे भी इनके पीछे पीछे आए और इनके खाने पीने की आदतों और प्रेजिनंड की समय की जानकारी हासिल करने लगे हो सकता है कि तब लोग इन जानवरों को पकड़ कर अपनी जरूरत की अनुसार पालने की बात सूचने लगे होंगे साथ ही इस काल में मचली भी भोजन का जो है वो महतकौन शोत बन गई तो जैसे ही मोसम जो है उसमें चेंजमेंट आया जलवायू बदली तो बहुत सारे चेंजमेंट आने देखने को मिलने लगे अब गास वाले मैधान बढ़ने लगे ऐसे जानवरों की संख्या बढ़ने लगी जो गास पर ही depend थे तो जो जानवर मर रहे थे तो उनको इनोंने क्या किया कि उनको जो है वो आप इनको क्या रखना चाहिए सुरक्षित रखना चाहिए तो अब इनोंने इनको पालने के बारे में भी सोचा नेक्स्ट देखिए खेती और पसू पालन की सुरुआ था तो अब देखिए मानव जो है कहां तक पहुँच गया था आखे तक और खादे संग्रहक था उसके बाद उसने रहने की जो है वो विवस्था धून ली ठीक है गुफाओं में रहने लगा उसके बाद जो है उसने नुकीले हत्यार ये बनाने लगी नवपाशांड जो समय था वह आया अब जो इनसान था जो मानव था आरंबिक मानव उसने ऐसे जानवरों को पालना जो दिया जिससे की उनके कई काम जो है वो चलने लगे ठीक है खेती और पसूपालन की सुरुआत जो है अब होने लगी इसी दोरन उप महादीद के भिन बिन इलाकों में ये हूँ जो धान जैसे अनाज प्राकर्तिक रूप से उगने लगे थे शायद महिलाओं पुरसों और पच्चों ने इस अनाज को भोजन के लिए बटोरना सुरू किया होगा पहले मानव को इतना ग्यान नहीं था जैसे ही एक जगे जो भोजन समापत हो जाता था तो वहां से जाग दूसरी जगे चला जाता था ठीक है अब जो है इनको जब ग्यान होने लगा आग की जब घो प्रारम कर दें तो जहां पर यह रहने लगे वहीं पर जो है वो खेती जो है वो प्रारम ने करनी स्टार्ट कर दी तो यहां पर जो महलाएं थी पुरुष थे बच्चे जो थे तो जो अनाज होता है तो उसको भोजन के लिए जो है उन्होंने बटोरना सुरू किया यानि पीज जो है वो ढूणा ठीक है साथ ही वे यह भी सीखने लगे कि यह अनाज जो है वो कहां उगते हैं कब पकत कर तयार होते हैं ऐसा करते करते लोगों ने इन अनाजों को खुद पैदा करना सीख लिया होगा इस परकार धीरे धीरे जो है वो अब क्या बन गए खाद्य सं जंगली जानवर को पालतू बनाया गया तो वह था कुत्ता ठीक है ये लाइन जो है कई बार पूछी गई है कुत्ते का जंगली पूर्वस था धीरे धीरे लोग भेड़ पकरी गाय सुवर जैसे जानवरों को अपने घर के नजदीक आने को उत्साहित करने लगे ऐसे जानव जुन्ड में रहते थे और ज्यादा तर घास खाते थे अकसर लोग इन जंगली जानवरों के आकर्मर से इनकी सुरक्षा किया करते थे इस तरह धीरे धीरे जो है वह क्या बन गए खाद्य संग्राहक से जो है क्या बन गए पसूपालक को बन गए ठीक है अक्रशक बन गए पसुपालग बन गए क्या तुम बता सकती हो कि सबसे पहले कुत्तों को ही पालतू क्यों बनाया गया तो यह question है तो इसका answer जो है वो आप खोजिएगा आपके exam में तो नहीं आएगा बसने की प्रक्रिया लोगों द्वारा पौधा उगाना और जानवरों की देखवाल करने क क्या कहा गया बसने की प्रक्रिया का नाम दिया गया तो यह definition जो है वो आप याद रखेगा यह परिवासा जो है वो याद रखनी है कई वार पूछी जाती है कि बसने की प्रक्रिया किसे कहा गया तो किसे कहा गया पौधे उगाने और जानवरों की देखवाल करने की जो प उधारन के तौर पर लोग उन्ही पौधों जानवरों का चैन करते हैं जिनके बीमार होने की संभावना कम हो ठीक है तो किन को पाला जाएगा ऐसे जानवरों को पाला जाएगा जो कि लंबे टाइम तक रह सके जो कम बीमार हो यही नहीं लोग उन्ही पौधों को चुनते थे जिनसे बड़े ताने वाले अनाज पैदा होते थे साथ ही इनकी मजबूर डंठले अनाज के पके धानों के भार को समाल सके ऐसे पोधों के बीजों को समाल कर रखा जाता था ताकि फिर से उगाने के लिए उनके गुन सुरक्षित रह सके तो जैसे जैसे ये कारदे करने लगे इनको knowledge होने लगी और फिर ये आगे बढ़ने लगे उन्ही जानवरों के आगे प्रजनन के लिए चुना जाने लगा जो आम तोर पर आहिंसकों होते थे यानि कि आगे जो है ये जानवर जो है इनको सुरक्षित रखा जाए और ऐसे जा जानवरों तथा पौधों से धीरे धीरे भिल्न होते गए मिसाल के तोर पर जंगली जानवरों के तुलना में पालतू जानवरों के दात और सींग छोटे होते थे ठीक है तो इसी लिए इनको पाला गया ठीक है तो question पूछा गया था कि सबसे पहले जो है वो मानव ने जो ह सामें मिल गया तो सबसे पहले ऐसे ही जंगली जानवरों को पालतू बनाया गया जिनके दात और सींग छोटे होते थे जिसे कोई भी हानी ना हो इन दातों को देखो ये जो चितर बना हुआ है तो आपको जो है ये दात दिखाई दे रहे हैं तो ये जो है ये छोटे दात ह ठीक है और कम नुकीले हैं इन दांतों को देखो इन में से कौन सा जंगली सुवर का है और कौन सा पालतू सुवर का है तो ये लाइन जो है इंपोर्टेंट ये सिर्फ ऐसे ही पूछा गया है क्योंकि सिक्स क्लास के बच्चे है तो उनके अकॉर्डिंग जो है ये कोशन पू है क्रशी के लिए अपनाईगे सबसे प्लाचीन फसलों में गेहूं तथा छो आते हैं पश्वों की हमने बात कि सबसे पहले पालतू पसुव किसको जंगली से जंगली जो जानवर ठाए को पालतू पसुव बनाया गया ऐा कुद्टे को सबसे पहली फसल जो की क्रशी में अपनाई गई वो क्या कौन सी थी गेहू और जो यह आपको ध्यान में रखनी है फर्स चैप्टर में भी हमने ये चीज जान ली थी ठीक है हमने देखा था कि जो गारो खासी की जो पहाडियां है इसके अलावा बिंदे पहाडियां है तो सबसे पहले जो पसल उगाई गई थ तो वो गेहू और जो थी उसी तरह सबसे पहले पालतू बनाए गए जानडवरों में सबसे पहला तो गुत्ता था उसके बाद भेड़, बकरी, गाय ये जो है वो पालने लगे आनाज के ऊपयोग तो अनाज जो है उसका ऊपयोग किसमे किया गया बीज के रूप में, तो अनाज का उपयोग भी कई रूपों में होने लगा, एक तो सबसे पहली प्रियोग क्या थी कि इसको खाने में प्रियोग में लाया गया, फिर लोग उने जो है सोचा कि ये जो है अब खतम हो जाएंगे, तो नेक्स्ट जो येर है तब भी हमें जो इसकी जिरत पड़ेगी तो नोंने इसको जो है बीज के रूप में भी इसको सुरक्षित रखना प्रारम कर दिया, अब लोग जो है वो जब एक जगे रहने लगे, तो जब भी उन्हें खुसी होती थी, तो उपहार के रूप में भी जो है इसी का प्रियोग करने लगे, अनाज का ही ठीक है, और भ पौदे के बीज को बो कर देखो, तुम पाओगी कि इसे बिकसित होने में कुछ वक्त लगता है, इनमें कुछ दिन महीने या फिर साल तक लग सकते हैं, इसी लिए जब लोग पौदे होगाने लगे तो उनकी देखवाल के लिए उन्हें एक ही जगे पर लंबे समय तक रह अब जब कुछल खादे संग्रहाग था जब मानव तो इतना काम नहीं था उसके पास, क्योंकि वो क्या करता था, शिकार करता था और कच्चा मास यूही खा जाता था, ठीक है, तो काम भी कम ही था, नौलेज भी इतनी नहीं थी, पेड़ पौदे जो फल फूल थे, उनको भी डारेक्ट खाल लिया करता था, अब जो क्या हुआ कि धीरे धीरे जैसे जैसे नौलेज बढ़ती गई, उनके पास जो है काम भी बहुत आ गया, ठीक है, अनाज को भोजन और बीज दोनों ही रूपों में बचा कर रखना आवश्यक था, इसलिए लोगों को इसे के अमीन में गड़ा खोदा, क्या तुम्हें लगता है कि शिकारी अब भोजन सब रहे करने वाले बरतन बनाते और उनका प्रियोग करते होंगे, अपने जवाब का परण बताओ, जानवर चलते फिरते खाते भंदारन थे, ये कैसे थे, तो जानवर बच्चे देते हैं, जिस में मास भी मिलता है, दूसरे शब्तों में पशुपाल्ग भोजन के भंदारन का एक तरीका है, ठीक है, तो इस तरीके से खाते भंदारन का काम भी करता था जानवर, उन्ही जानवरों को पाला गया, जो कि कम खतरनाक थे, जिनके दाइट, नुकीले कम थे, ठीक है, तो ऐस प्रिशे से संधाने की आपको कोशिश की है और मुझे लगता है कि चैप्टर पढ़ते पढ़ते आपको जो भी important चीज थी वह आपको यहीं पर याद भी हो गई होगी थीक है तो ऐसे ही पढ़ना है कि एक बार आपने चैप्टर पढ़ा और आपको important fact जो है यहां पर ही आरब दे कृश्कों और पसु पालकों के बारे में पता करो, तो चलिए मिलते हैं नेक्ट वीडियो में, थैंक यू